तो जुनागड मा ट्राविल्स मा कुरियर द्वारा मंगावम आवेल गांजो जड़पायो छे छेला केटला समय ती गांजाना पार्जल करीने वेच्वमा आवतो हतो पोलिसे बातमीन आधारे मोपेड मा राकेल गांजानो जत्तो जड़पी पाड़ीो छे भरत उर्फे पूरन वालजी बगड़ा जड़पायो छे सूरत्ती गांजो मोकलनार तुशार जोशी फरार थेवो छे तो पोलिसे नशाकर गांजो मोपेड मोबाईल सहीत रुप्या 55,800 नो मुद्धमाल कबजे करीने वधुतपा सात दरी छे तो नवसारी ACB पोलिस नी टी में बेलांच या पोलिस कर्मियों नी करी छे धरपकड फर्यादी पासे थी एक लाक रुप्या नी मांगी हती लांच लांच ना 89,000 रुप्या लेता ACB नी टी में जड़पी पाड़या हता वलसार जिला ना उमरगाम पोलिस स्टेशन मां हैट कॉंस्टेबल तरीके फरज वजावता परेश कुमार राम भाई आने पोलिस कॉंस्टेबल मुरु भाई गडवी नी धरपकड कराई छे फर्यादी दारुना केस मा वांटेट जाहर था ता कर्मियो ये लांच नी मांग करी हती तो मरगाम ना गांधी वाडी विस्तार मावेला वल्लब हाइट्स बिल्डिंग ना मावला चानी दुकान बाहर फर्यादी पासे थी आरोपी पोलिस कॉंस्टेबल लांच लेता एसी बीना हाटे रंगी हाथ जड़ पाया हता पोलिसे काईदेसर नी कारवाही हाथ धरी हती समाचर मा अगरवात नवसारी नी गैस सिलिंडर का उभाण नो परदा फाश्थ है ओछे जलालपोर मा गैर काईदेसर करायो हतो संग्र गर्वप्राश कमर्शिल गैस सिलेंडर नो संग्र गैर कायदे संग्रकरी नी वेचान करनार जड़पायो छे तो स्थानिक पोलीस उंगती रही अने सोजी जड़प्यो छे 6 बाटला सहीत रुप्या अधार हजार नो मुद्दा माल कबजे लिवायो छे लोखन नी कैबिन मा मुकेला बाटला नो जथो कबजे लिवायो छे गिर्श ओमनातना ग्राम्य विस्तार मा सी ना आटा फेरा जुआ मड़िया छे कोडिनार मा सी परिवार नी रोड़ पर लटार रहधारीये बनावेलो सी नो विडियो वायरल थे हो छे जामवाडा रोड़ पर रोणाज गाम नजीक देखायो सी परिवार सीहन अने बार सी रस्तो ओडंता नजरे पडिया पाणी अनेखो राक्नी शोद मा सी हो रहनाक विस्तार मा देखाया हता कोडिनार शहर नी नजीक सी परिवार नी हाजरी थी भैनो माहोल जुआ मड़ियो तो कोडिनार शहर नजीक सी नी हाजरी थी लोको माफ अफडाट पैलायो छे तो ग्राम्य विस्तार मां सीना आटा फेरा सतत वधी रहा छे त्यार्या द्रश्चोर सामे आविया जां सी परिवार जुआ मड़ियो तो सीहन अने बार सी रस्त ओडंगता नजरे पड़िया था जिसमें राहदारी या समगर घटना कैमरा मां कैद करी हती अमदवाद मां एम्टेस बसना कसमात मामले एम्टेस ना पूर्व चेर्मेन नो मोटू निवधन सामे आविचे वर्षो पहला एम्टेस ना खांगी करण बाद चालको वेफाम बनिया छे इंचार्ज नो पन कोई सामबड कु न थी भाजपना लागता वड़कता कॉंट्रेक्टरों न हात मा एम्टेस नो कंट्रोल हुआनो पन आक्षेप करियो वधुमा कहिँ क्या कॉंट्रेक्टर ना दबाण ना कारणे कोई कड़क कारवाही न थी करवा मावती खांगी करण पहला तंत्रनों एम्टेस ना ड्राइवरों पर कंट्रोल हातो जेती अकस्मा तो थता नोता आसा आते तेमने अकस्मा सर्चनार एम्टेस ना कॉंट्रेक्टर ने ब्लैक लिस्ट करवानी पड मांकरीश है तो महत्वन नुछे कि एम्टेस ना पूर्व चैर्मेन नू मोटू निवेदन सामयावियो चे अन्या निवेदन मा बेदरकारीनों जो मुख्यकारण चे ते पंड तेमने जना आवियो चे कि जे ड्राइवरों चे ति ड्राइवरों कंट्रोल मां एम्टेस ना खांगी चालको बेफाम बनिया छे भाजपना लागता वड़कता कॉंट्रेक्टरों ने हाथे कंट्रोल छे तेवू पन तिमने कहिऊ कॉंट्रेक्टरना दबान थी कारवाही पन नती थाती कि अि अलिक माणी कि नी बसों फरती नती त्यारे टोटल यह कॉंट्राक्त भी ही उपर नी बसों फरी रही छे त्यारे हूं ॹं हम मानुस हूं के यह कॉंट्राक्त नी बसो न तो पहला कंट्राक्टर नी बसो चाली रही जे एमना लागता वड़कता जवाबदारी पुर्वक काउचु के भारती है जिनता पाटी ना लागता वड़कता कंट्राक्टरों ने एक अबलाइट करवा माट थे जाने EMTS चलावामा आउती हो ये रीते चाली रही हुजे बेफाम रीते दाइवर कंट्रों वर्ती रहा जे पहला तो EMTS नो स्टाफ रहतो तो और EMTS ना डाइवर कंट्रों अबलाइवर कंट्रों उपर रहतो तो लोकसबानी चूंटणी परेणामों बात कॉंग्रेस मां राजीनामा नो दोर जोव मडी रहो छे डांग जिल्ला कॉंग्रेस प्रमुखे आपपी छे राजीनामों मुकेश पटेले जिल्ला कॉंग्रेस प्रमुख पदेती राजीनामों आपई छे वलसार डांग लोकसब वैटक मां डांग मां कॉंग्रेस नूँ प्रदर्शन निराशा जनक रही हुआ नू कारण आपियु छे डांग जिला मां कॉंग्रेस से माइनस रहता हार नी जवाबदारी स्रीकारी छे तो प्रदेश कॉंग्रेस प्रमुख शक्तिसी गोहिल ने राजी नामू मोकल यूँश है गुजरात ना खेडुतों माटे आननना समाचार चौमासू होए गुजरात थी फक्त 250 किलूमीटर दूर छे गुजरात मा आवखते वहलू बैसी शके चे चौमासू तो गुजरात मा चौमासान आगमननू काउंडाउन चौमासान आगमननी तैयारी चौमासू होवे नजीक जुवा मड़ी रहूँश है चौमासा पहला ज वर्सातनू रेड एलेट महराष्ट ने गुवा मा अत्यंत भारे वर्सात दी संभावना छे तो महराष्ट गुवा तथा करनाटक मा रेड एलेट छे जोड़दार पवन साते मेग राजा ये बोलावी शेके छे बगडाटी आठ हिश्ती वदू वर्सात ताटकवानी संभावना छे राजमा आगामी पांच दिवस वर्सातनी आगाही छे पांच दिवस सामान्य धी मध्यम वर्सातनी आगाही करवा मावी छे साथे थंडर स्टॉम एक्टिविटी ना कारणे 30-40 किलोमेटर निजड़पे पवन पड़ फुका शे तो महत्वन उचे के आज ती तेर जुन सुधी सवराष्ट्र मध्या ने दक्षिन गुजरात माँ पड़शे वर्सात आजी गिर सुमना तमरेली भावनगर पंच महाल दाहोद माँ पड़ी शेके चे वर्सात तो वडुद्रा छोटाओ देपुर नर्मदा भरुच सूरत तापी अने डांग माँ पड़ वर्सात नी शेके ताछे तो नव, दस अने अग्यार जुने सवराष्ट मध्य गुजरात दक्षिन गुजरात अने दादरनगर हविली माँ सामानी वर्सात पड़ी शेके चे तो बार जुने सवराष्ट उत्र गुजरात माँ सामानी ती मध्यम वर्सात नी आगा ही चे तेर जुने सवराष्ट अनिदेक्ष्टन गुजरात्मा बर्साद मी शक्यतात जुवा मड़ी रहीश है गुजरात रीजन के लिए डेवन से डेफोर आने वाले चार दिनों के लिए फ्यू प्लेसेश पे लाइट से मौड़े ट्रेन फाल होने का पुर्वानिमान दिया गया है और जो डिस्टिक है जहां पे आने वाले चार दिनों के लिए साउथ गुजरात रीजन के डिस्टिक में फ्यू प्लेसेस पे लाइट से मॉड़े ट्रेन होने का पुर्वनमान दिया गया है वो डिस्टिक है बडोदरा, छोटा, उदैपूर, नर्मदा, भरूच, सूरत, डांग, नौसारी, बलसार, तापी, दमन और दादरा नगर हवेली और नौर्थ गुजरात रिजिन के जो डिस्टिक है जहां पे आने वाले चार दिनों के लिए आइसलेटेट प्लेसेस पे लाइट रेन होने का पुर्वनमान दिया गया है वो डिस्टिक है पंचमहल, दाहुद और महिसागर डिस्टिक है जहां पे आइसलेटेट रेन होने का पुर्वनमान दिया गया है और जो डिस्टिक है जहां पे आइसलेटेट रेन होने का पुर्वनमान है वो डिस्टिक है साबरकांठा, अरावली, दाहोद, महिसागर, नर्मदा, सूरत, डांग, नौसारी, वलसार, ताफी, दमन और दादरानगर है वेली और सौराष्ट रीजन की बात करेंगे तो सौराष्ट और कच रीजन के लिए जो डिस्टिक है जहां पे आइसोलेटेट प्लेसेस पे लाइट रेन होने का परवानमन दिया गया है वो डिस्टिक है अमरेली, भावनगर, गीर सोमनात, बोटा, दीव नदी मां पाणी नी आवक शरू थाई छे चोटा उदेपूर नी सापर नदी मां आवक शरू थाई छे चौमासा पहलाज क्वांटना उमेठी गामनी सापर नदी वहवालागी छे दुराजमा पार्णी नी समस्या निलेईने राहतना समाचार सामे आवी रहा छे गुजरातनी जीवादोरी समान नर्मदाडेम मां वगर वर्सादे नवा नीर आव्या छे महराष्ट और मध्यप्रदेश मां विजुता उत्पादन शरू थाता नर्मदाडेम मां पाणी में आवक थाई छे तो नर्मदाडेम नी महत्तम सपाटी 123.88 मिटर पर पहुंची छे डेम नी महत्तम सपाटी जी दरवाजा 62 माविया छे ते 121.2 मिटर छे जी डेम नी महत्तम सपाटी 123.88 मिटर छे हाल नर्मदाडेम मां उपरवास मां ती 24,000 क्युसेक पाणी नी आवक थाई रही छे जिन लेने गुजरात मांटे में कैनाल मां 20,000 क्युसेक पाणी आपवमा विरू छे तेर्या चौ मासा मा नर्मदाडेम तेनी महत्तम सपाटी पर जड़पती पहुँचे तेवा एंधान वर्ताई रहा छे जीवाजोरी सर्दार सवर्व नर्मदाडेम खरेखर आजे गुजरात मांटे एक सारा समाचा लही नावी छे कारण के उपरवास मां म्हध्य प्रदेश अने महराष्ण मां जे पावर हाव स्वरू ठता चौरानू हजार जित्ती शक जितलू पाणी आज नर्मदाडेम मां नवा निर आवी रिया छे जने लई नर्मदाडेम नी सपाटी उत्तरवतर वधी रही छे खास वाद करिये तो हाल जे उनाडा जे चाली रहे हो छे अने उनाडा पूर्ण धवा आवी हो छे अने च्वामासु ब्यास से परन्तु हाल उनाडा ना दीगरी तापमान मां पन सर्दा सवरो नर्मदाडेम मां पानी आवग्तता नर्मदाडेम नी महतम सपाटी उत्तर वताई चुकी छे अने हाल तम्हें जे न्यू सेटिंग गुजाती पार जो इस्तर को चुकी द्रस्तियों के जे अना दर्वाजा छे ये दर्वाजा लगो लग पानी आवी चुकी छे कारण के 123.8 मिटर नर्मदाडेम पोंच्यों चे अने उपरवास मां ते 14,000 किसत पानी नावग्तत पानी छे इले कई सकाए के जे आवनारा दिवोसा मां जे महत्वाजा जे देमनी सपाती छे 138.8 मिटर जे सर कर से हाल जे वहली तके जे वर्साद पोड़े औने जो वधारे वर्साद पोड़े तो जे तुक समाई मा जे नर्मदाड डेम जे निमहत्तम सपाते वटावे तेया म ल पालचोक विस्तार मा भराया छे पाणी गटर लाइन तूटी गटर ना पाणी रोड़ पर फरी वड़िया रोड़ पर पाणी फरी वड़िया छे वहां चालको परिशान थे राचे स्थानी कोनी एमसी ने फर्याद छता निराकरण नथिया विरहू